जो कह सकते है स्वामी विवेकान नंद जी ने रामकृष्ण परमाउस को जब पूचा कि क्या इश्वर को आपने देखा है उन्हों ने बहुत लोगों को पूचा था तो गोल मटोल बाते होती थी क्योंकि तरकर से तो बहुत लोग बता सकते मैं भी बता सकता हूं आप भी बता सकते लेकिन तरकर की वहाँ चलती नहीं वस्तों में क्या है तेविन राध ठाकुर को रिविन राध जी के पिता जी को उन्होंने पूछा तब वो उत्तर नहीं कहा कि तुमारे आखों में उत्तर नहीं आया अपने कॉलेज में पढ़ते समय फिलोसॉफी पढ़ते समय ट्रांस इस शब्द पर चर्चा चली तो उनके अंग्रेज प्रोफेसर ने बताया कि इसका सही अर्था आपको जानना है तो दक्षिनेश्वर जाओ वहां राम खृष्ण परमौस के पास वो पहुँचे और एक दो बार मिलने के बाद उनों ने प्रश्ण पूछा कि क्या भगवान को आप देखा है भगवान को तो राम कृष्ण परमौस जो मुश्किल सी चौती पास रहे अंगे पागल जैसे लगते थे उन्हों अगर तुम मेरे बताए रास्ते पर चलोगे तो तुम भी यह कर सकोगी अब इस बात को इतने आत्मविश्वास के साथ बता सकने वाले लोग आज भी अपने देश में मिलते हैं उस सत्य के आधार पर वो सत्य क्या है इसका वरणन जैसा मैंने कल कहा अलग-अलग है और परस्पर विरोधी भी है परंत वो एक सत्य है वो अस्तित्व की एकता का सत्य है और उसके चलते दुनिया की विविधताओं का स्विकार सम्मान करो उनका उत्सव करो अपने अपनी विविधता पर श्रद्धा पुरुवक पक्के चलते रहो बाकी सबकी विविधता का सम्मान करो और मिल जुलकर चलो यह संडेश देने वाला जो मूल्य समुच्च है वो मूल्य समुच्च हिंदू है